नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के इस नई वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो हम बात करने वाले हैं, कुछ दिन पहले हम आपको एक वीडियो बनाकर जानकारी दिए थे, यानी कि बिहार के 44 अलग अलग विभागों में अलग अलग पोस्ट पे वैकेंसी खाली था, यानी कि पद खाली था, लगभग साढ़े चार लाख पदों वैकेंसी को लेकर खाली था। उस पर सूचना भी हम आपको दिखला दें। तो उसी में से एक विभाग था स्वास्थ्य विभाग, उसके अंतर्गत यानी पैंतालीस हज़ार पदों पर वैकेंसी आने की बात कही गई थी। नोटिफिकेशन भी पेपर कटिंग के द्वारा आया था। इसमें बताया गया था बहुत जल्द यानी कि लगभग दस अलग अलग पद भी इसमें निर्धारित किया गया था, नर्स का था, अलग अलग पोस्ट का था। तो फाइनली दोस्तों इस वैकेंसी को लेकर थोड़ा अपडेट आया है, यानी इस वैकेंसी में लेट हो सकता है। इस लेट होने का वजह भी बताया गया है किस कारण से लेट हो सकता है, तो इसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। दो से तीन मिनट का वीडियो होगा, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। क्या वजह बताया गया, किस कारणों से लेट हो सकता है और कब तक आने की संभावना अब जताई जा रही है। पहले तो था कि यानी कि अगस्त में इसको लेकर नोटिफिकेशन आ जाना था, जुलाई अगस्त में, तो अब किस तरीके से अब क्या अपडेट आ रही है सारी जानकारी बताएंगे। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो फाइनली दोस्तों क्या नई अपडेट निकल कर आ रही है, कब तक ये वैकेंसी हो पाएगी और किन कारणों की वजह से वैकेंसी में अब लेट होगी, सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो में आप एंड तक बने रहेगा। सबसे पहले हम आपको एक पेपर कटिंग दिखा देना चाहेंगे, जो कि आज ही के डेट में ये पेपर कटिंग रिलीज किया गया, यानी अट्ठाईस जून दो हज़ार चौबीस के डेट में रिलीज किया गया, जिसमें बात करते हैं दोस्तों स्वास्थ्य विभाग के यानी कि पैंतालीस हज़ार पदों बहाली में पेंच, अब इसके वजह से यानी कि रोका गया। अब क्या वजह बताया गया तो यहाँ देख सकते हैं, यानी कि बिहार के माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के द्वारा बोला गया था यानी कि पचास प्रतिशत जो भी आरक्षण सीमा है पचास प्रतिशत से बढ़ाकर पैंसठ प्रतिशत करने पर इसी फैसले पर यानी कि हाई कोर्ट के द्वारा रोक लगा दिया गया है। इसी के वजह से वैकेंसी में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन और भी कारण इसमें बताया गया जो कि देख सकते हैं। स्वास्थ्य विभाग का लक्ष्य था कि जून जून के अंत तक और जुलाई के शुरू में ही विभिन्न पदों पर नियुक्ति को लेकर रिक्तियां विभिन्न आयोग को भेज दी जाए और लेकिन वैकेंसी सूचना भेजने में देर होगी। अब बता दें दोस्तों इन पदों पे होनी थी नियुक्तियां, जो कि इसमें अलग अलग प्रकार के पद रखा गया, जो कि एएनएम का भी पद रखा गया था पंद्रह हज़ार नवासी पद था, फार्मासिस्ट का भी पद रखा गया जिसमें तीन हज़ार छः सौ सैंतीस पद था, ड्रेसर का भी पद रखा गया था जिसमें पंद्रह सौ बासठ पोस्ट था और नर्स का भी रखा गया था। यानी अलग अलग प्रकार की देखें तो दस ही प्लस इसमें पोस्ट रखा गया था। अब इसका मेन मुद्दा क्या बताया गया है, जो कि देख सकते हैं यहाँ पे जानकारी दिया गया है। आ, बताया गया कि स्वास्थ्य विभाग ने नर्स सहित पैंतालीस हजार पदों पे इस साल अक्टूबर तक बहाली पूरा कराने का लक्ष्य रखा गया था। यानी कि स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बोला गया था कि यानी कि अक्टूबर तक इस बहाली को पूरा कर लेना है, जिसमें बोला गया था पूरा करने का लक्ष्य रखा था, लेकिन अब नियुक्ति में देरी की पूरी संभावना जताई जा रही है। पिछले दिन हाई कोर्ट ने बिहार में आरक्षण सीमा यानी पचास प्रतिशत से बढ़ाकर पैंसठ प्रतिशत करने के लिए फैसले पर रोक लगा दिया गया है।
ऐसे में जब तक सामान्य प्रशासन विभाग ने इस मामले में स्पष्ट गाइडलाइन जारी नहीं होगा तब तक इन नियुक्ति में पेच फंसा ही रहेगा। ठीक मानी कि आपको पता ही होगा हाई कोर्ट के द्वारा इस फैसले पर रोक लगा दिया गया है, लेकिन अब इस मामले में आने के सामान्य प्रशासन विभाग ने इस मामले में स्पष्टी जब स्पष्टीकरण जो भी गाइडलाइन जारी नहीं होगा तब तक इस वैकेंसी में अटका ही रहेगा। इसी कारण से अभ्यर्थी को अभी इंतजार करना होगा। वैकेंसी को लेकर दुविधा की स्थिति यह है कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10% आरक्षण सहित कुल 75% के दर से आरक्षण लागू होगा या फिर पुराने वाले के हिसाब से ही वैकेंसी कराया जाए। अभी तक इस फैसले में अभी तक कोई कंडीशन नहीं सामने आया है। जब तक आरक्षण प्रतिशत फाइनल नहीं होगा तब तक रिक्ति के रोस्टर के हिसाब से तैयार नहीं हो पाएगा। इसी के वजह से इस वैकेंसी में अब टाइम लगेगा। आप देखते हैं कब तक इसको लेकर सारा प्रक्रिया सही तरीके से हो जाए तो फिर से एक नया डाटा तैयार किया जाएगा, उसी के आधार पर इस वैकेंसी को फिर से शुरू की जाएगी। वही जानकारी दिया गया जो कि कितने पोस्ट पे कौन से पदों पर वैकेंसी कराना था, बस यही आपको बताना था कि इसी की वजह से इस वैकेंसी में अब थोड़ा टाइम लग जाएगा। जो कि यहाँ पर बताया गया कि कौन कौन से पोस्ट रखा गया था, जो कि यहाँ से देख सकते हैं बताया गया जब तक आरक्षण प्रतिशत फाइनल नहीं होगा तब तक रिक्ति और रोस्टर के हिसाब से तैयार नहीं हो पाएगी। और चिकित्सा दांत दांत चिकित्सा एवं nurse N M G N M C H और पैरामेडिकल सहित स्वास्थ्य विभाग से जुड़ी रिक्त पदों पर नियुक्ति के लिए विभाग ने कार्रवाई तेज की है। विभाग ने सभी जिले से रिक्ति आरक्षण रोस्टर के हिसाब से मांगा था और स्वास्थ्य विभाग और राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत तेरह सौ उनतालीस सहायक प्राध्यापक नियुक्ति होने हैं और तीन हज़ार पाँच सौ तेईस विशेष चिकित्सा, जो कि अलग अलग प्रकार का पोस्ट रखा गया था कि इतना पदों पे इस पोस्ट के वैकेंसी कराना था, जो कि आपको हम पहले ही बता दिया। अब इसी वजह से वैकेंसी में अब थोड़ा टाइम लग सकता है। आप देखते हैं कितना टाइम लगेगा, इसके बारे में तो कुछ जानकारी नहीं देगा, लेकिन इसके रिगार्डिंग कुछ भी नया अपडेट आया है कि हाँ इस दिन से वैकेंसी शुरू की जाएगी तो हम आपको एक वीडियो बनाकर जानकारी दे देंगे। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।